Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं महुआ मोइत्रा के बारे में, जिनकी संसद सदस्यता हाल ही में चली गई है। तृणमूल कांग्रेस सांसद महुआ मोइत्रा के रिश्वत लेकर सवाल पूछने के मामले में लोकसभा की आचार समिति की रिपोर्ट सदन में पेश की गई। भाजपा सांसद विजय सोनकर ने रिपोर्ट को सभा के पटल पर रखा। करीब आधे घंटे की चर्चा के बाद लोकसभा ने आचार समिति की उस रिपोर्ट को मंजूरी दे दी, जिसमें तृणमूल कांग्रेस की सांसद महुआ मोइत्रा को निष्कासित करने की सिफारिश की गई थी। सदन ने महुआ मोइत्रा को निष्कासित करने से संबंधित संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान की। इसका मतलब ये हुआ कि नकदी के बदले सवाल पूछने के मामले में महुआ की संसद सदस्यता तत्काल प्रभाव से रद्द हो गई है। अगर इस रिपोर्ट की बात करें तो समिति ने 500 पेज की रिपोर्ट बनाई है। इसमें संसद की गरिमा को बचाने व राष्ट्रीय सुरक्षा को महत्व देने के लिए कई अहम सिफारिशें की गई हैं। महुआ पर रिश्वत लेकर अदानी समूह के खिलाफ कारोबारी हीरानंदानी को लाभ पहुंचाने के लिए सवाल पूछने के आरोप हैं। खुद महुआ ने स्वीकार किया है कि उन्होंने संसद में सवाल पूछने के पोर्टल से जुड़ी अपनी आईडी पासवर्ड साझा किए थे। हीरानंदानी ने महुआ को रिश्वत देने की बात भी स्वीकार की है। इससे पहले लोकसभा एथिक्स पैनल ने अपनी रिपोर्ट औपचारिक रूप से छह चार वोट से स्वीकार की थी, जिसमें व्यवसायी दर्शन हीरानंदानी के साथ अपनी लॉगिन क्रेडेंशियल साझा करने के लिए टीएमसी की महुआ मोइत्रा को संसद से अयोग्य घोषित करने की सिफारिश की गई थी। इसमें कहा गया था कि उनकी कार्रवाई से राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा है, क्योंकि हीरानंदानी के पास दुबई में निवास का अधिकार था और विदेशी नागरिक उनके रिश्तेदारों में से थे। अब हम बात करेंगे इस रिपोर्ट की पृष्ठभूमि के बारे में। भाजपा सांसद विनोद कुमार सोनकर की अध्यक्षता वाली समिति ने 9 नवंबर को रिपोर्ट स्वीकार की थी। इसमें पैसे लेकर सवाल पूछने के आरोप में महुआ को दोषी माना गया है और उनके निष्कासन की सिफारिश की गई थी। समिति के छह सदस्यों ने रिपोर्ट के पक्ष में मतदान किया था, जिनमें कांग्रेस सांसद परिणीत कौर भी शामिल हैं, जिन्हें पार्टी निलंबित कर चुकी है। विपक्षी दलों के चार सदस्यों ने रिपोर्ट पर अपनी असहमति दर्ज कराई थी। विपक्षी सांसदों का कहना था कि यह रिपोर्ट एक फिक्स्ड मैच है। उनका कहना था कि महुआ के खिलाफ भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने यह जो शिकायत दर्ज करवाई है, उन्होंने पैसे और उपहार लेकर अदानी समूह की छवि खराब करने के लिए सवाल पूछे। उनके समर्थन में पक्के सबूत प्रस्तुत नहीं किए गए हैं। अब हम बात करेंगे कैश फॉर क्वेरी घोटाला होता क्या है। कैश फॉर क्वेरी शिकायत एक आरोप है कि किसी ने संसद में प्रश्न पूछने के बदले में पैसे लिए हैं। एक उदाहरण से समझे तो 2005 में 11 पूर्व सांसदों पर कैश फॉर क्वेरी घोटाले के लिए मुकदमा चलाया गया था। स्टिंग में उन्हें संसद में सवाल उठाने के लिए नकदी लेते हुए दिखाया गया था। अब हम बात करेंगे संसदीय आचार समिति के बारे में, इसका गठन कैसे हुआ और ये कैसे कार्य करती है। अक्टूबर 1996 में आयोजित पीठासीन अधिकारियों के सम्मेलन में एक प्रस्ताव को अपनाया गया, जिसमें विधायिकाओं से एक आचार समिति के गठन की संभावना तलाशने की इच्छा व्यक्त की गई। आचार समिति राज्यसभा भारत में किसी भी विधायिका द्वारा पहली ऐसी समिति का गठन सदस्यों के नैतिक आचरण की निगरानी के लिए 4 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे को राज्यसभा के सभापति के द्वारा किया गया था। नियमों के अनुप्रयोग की बात करें तो यह प्रदान किया गया था कि प्रक्रिया और अन्य मामलों के सभी विषयों में विशेषाधिकार समिति पर लागू नियम ऐसे बदलाव और संशोधनों के साथ आचार समिति पर लागू होंगे जैसा कि अध्यक्ष समय-समय पर करते हैं। तेरहवीं लोकसभा के अध्यक्ष स्वर्गीय जीएमसी बालयोगी ने 16 मई 2000 को लोकसभा में पहली आचार समिति का गठन किया था। इसकी भूमिका और कार्य की अगर बात करें तो इसका कार्य होता है सांसदों के अच्छे आचरण को सुनिश्चित करना, सदस्यों के नैतिक आचरण की निगरानी करना, विवादों हेतु निर्णय लेना, सदस्यों के नैतिक और अन्य कदाचार के संदर्भ में संदर्भित मामलों की जांच करना। लोकसभा के किसी सदस्य के अनैतिक आचरण से संबंधित प्रत्येक शिकायत के अध्यक्ष द्वारा जांच करी जाती है और ऐसी सिफारिशें करना भी इसका कार्य है जो ये उचित समझते हैं। सदस्यों के लिए एक आचार संहिता तैयार करें और समय-समय पर आचार संहिता में संशोधन या परिवर्तन का सुझाव भी ये दे सकते हैं। शिकायत की प्रक्रिया की अगर बात करें तो कोई भी व्यक्ति किसी सदस्य के खिलाफ किसी अन्य लोकसभा सांसद के माध्यम से कथित कदाचार के सबूत और एक हल्फनामे के साथ शिकायत कर सकता है कि शिकायत झूठी, तुच्छ या परेशान करने वाली नहीं होनी चाहिए। यदि सदस्य स्वयं शिकायत करता है तो शपथ पत्र की आवश्यकता नहीं होती है। अध्यक्ष किसी सांसद के खिलाफ कोई भी शिकायत समिति को भेज सकता है। समिति केवल मीडिया रिपोर्टों या विचाराधीन मामलों पर आधारित शिकायतों पर विचार नहीं करती है। किसी शिकायत की चर्चा करने का निर्णय लेने से पहले समिति प्रथम दृष्टया जांच करती है। यह शिकायत का मूल्यांकन करने के बाद अपनी सिफारिश करती है।
समिति अपनी रिपोर्ट अध्यक्ष को प्रस्तुत करती है, जो सदन से पूछता है कि क्या रिपोर्ट पर विचार किया जाना चाहिए। रिपोर्ट पर आधे घंटे की चर्चा का भी इसमें प्रावधान है। इसी प्रक्रिया के माध्यम से महुआ मोइत्रा की सदस्यता को भी रद्द किया गया है। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.